तो Jadeja परिवार की पारिवारिक कलह को लेकर अब rivaba jadeja ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। दरअसल एक कार्यक्रम के दौरान जब वो मीडिया से मुखातिब हुई तो rivaba jadeja से एक मीडिया कर्मी ने पूछा कि जो भी Anirudh Jadeja यानी कि उनके ससुर जी ने कहा है उसमें कितनी सच्चाई है, तो rivaba jadeja एकदम लाल हो गई गुस्से से और उन्होंने कहा कि हम जिस काम के लिए आए हैं वो काम करें तो बेहतर होगा। यानी कि मीडिया कर्मियों को उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि ये सब्जेक्ट मेरा नहीं है, फिलहाल ये जिस सब्जेक्ट के लिए मैं यहाँ पर आई हूँ उसी बात पर बात चर्चा होनी चाहिए और बाकी मुद्दों को दरकिनार करना चाहिए। खैर, ये तो एक रिएक्शन था rivaba jadeja का जो इतने दिनों से कंट्रोवर्सी चलती आ रही है उनके परिवार को लेकर। लेकिन ये जो परिवार की Politics है ना, ये आज की नहीं है, ये पारिवारिक Politics काफ़ी पुरानी है। और ये Politics शुरू कहाँ से होती है? ये Politics शुरू होती है राजनीति से, घर की राजनीति नहीं, ये बाहर की राजनीति है, पार्टी की राजनीति है। ये तो आपको पता ही होगा कि रिवाबा जो हैं वो गुजरात की जामनगर नॉर्थ सीट से विधायक हैं। और rivaba jadeja की ये जो पॉलिटिकल करियर था वो जब शुरू हुआ तो हम आपको बता दें कि Jadeja का परिवार जो है वो Congress के साथ है, यानी कि Congress को सपोर्ट करता है। और खुद Jadeja की जो बहन है नयनबा, वो Congress की तरफ से चुनाव भी लड़ती हैं। दो हज़ार बाईस का आपको पहले एक मामला सुनाते हैं। दो हज़ार बाईस में जब Anirudh singh Congress के लिए प्रचार कर रहे थे, Congress के उम्मीदवार के लिए प्रचार कर रहे थे, तो rivaba jadeja उसी सीट से BJP के लिए चुनाव लड़ रही थी और Anirudh singh Congress के लिए प्रचार कर रहे थे। और उस, उस वक्त भी एक मीडिया कर्मी ने Anirudh singh से ये पूछा था कि उनकी बहू जो है वो BJP के लिए चुनाव लड़ रही हैं और आप Congress के लिए प्रचार कर रहे हैं, तो Anirudh singh ने ये कहा था कि हमारे परिवार में सब सही है और हमें पता है कि पार्टी अलग चीज़ है और परिवार अलग चीज़ है। और जब यही सवाल Jadeja पर किया गया, यानी कि Ravindra Jadeja पर किया गया कि Ravindra Jadeja अपनी वाइफ को सपोर्ट कर रहे हैं बतौर BJP प्रत्याशी, तो इस पर क्या कहेंगे, तो उस पर भी उनके पिता ने यही कहा था कि रविंद्र को पता है कि परिवार अलग है और परिवार से हटकर पार्टी है। और उन्होंने खुद के लिए कहा कि क्योंकि मैं Congress पार्टी से बहुत लंबे समय से जुड़ा हुआ हूं, इसलिए मैं Congress के लिए प्रचार करूंगा और Ravindra Jadeja और मेरी बहू किसी भी पार्टी के साथ जाना चाहें उन्हें किसी तरह की कोई मनाही नहीं है। अब बात करते हैं rivaba jadeja की ननंद की। हम आपको बता दें कि ये ननंद भाभी की जो जोड़ी है ये कॉलेज टाइम से है और ये दोनों बहुत ही अच्छी दोस्त थी और अपनी बहन के जरिए ही Ravindra Jadeja जो है वो रिवाबा से मिले थे और उसके बाद दोनों के बीच में प्यार हो गया। लेकिन जब बात Politics की आई तो ये प्यार दरकिनार रह गया, परिवार दरकिनार रह गया। नयनबा की हम बात बताते हैं, दो हज़ार बाईस की ही बात है, जब दो हज़ार बाईस में चुनाव प्रचार के दौरान नयनबा से भी ये सवाल किया गया तो उन्होंने भी साफ तौर पर कहा था कि एक ही परिवार में दो लोगों की जो आइडियोलॉजी है वो अलग हो सकती है, विचारधारा अलग हो सकती है, हम अलग विचारधारा के हैं और Ravindra Jadeja और भाभी rivaba jadeja अलग विचारधारा के हैं, उससे हमें कोई भी आ, किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और हम एक साथ रहते हैं, लेकिन परिवार और पार्टी को हम अलग देखते हैं। यानी कि उस वक्त ये चीज़ छुपाने की कोशिश की गई कि आ, किसी तरह की कोई कलह नहीं है। अब बात 2021 की करते हैं, जब दोनों ननंद भाभी आमने सामने हुई और आ, कह सकते हैं कि एकदम खुले में नयनबा यानी कि Ravindra Jadeja की जो बहन है, उन्होंने अपनी भाभी rivaba jadeja को किस तरह से फटकार लगाई थी। दरअसल हुआ ये था, तब कोरोना का दौर चल रहा था और rivaba jadeja एक अपनी पॉलिटिकल मीटिंग के कारण मीडिया से मुखातिब हो रही थी और जब वो वहाँ पर मीडिया से मुखातिब हो रही थी उससे पहले उन्होंने खूब सारे लोग वहाँ पर अपने साथ एकत्रित कर लिए थे। यानी कि कोरोना का टाइम और खूब सारे लोगों का होना अपने आप में कोरोना को निमंत्रण देना था और ऐसे में सोने पे सुहागा ये कि rivaba jadeja ने मास्क भी नहीं पहना था। तो ऐसे में नयनबा जो कि Ravindra Jadeja की बहन है, उन्होंने अपनी भाभी को ये बोलते हुए घेरा कि BJP की तरफ से अगर कोई भी प्रत्याशी है या फिर विधायक है या फिर कोई भी प्रचार कर रहा है, अगर वो इस तरह की हरकत करता है कोरोना काल के दौरान, तो आप सोचिए कि वो कैसा उदाहरण पेश कर रहा है।
यानी कि कुल मिला के ये कह सकते हैं कि ये जो डर्टी Politics है ये सिर्फ पारिवारिक Politics नहीं है, ये पार्टी Politics भी है। और कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये पारिवारिक कलह जो है इसी पॉलिटिकल एंगल की एक बड़ी वजह हो। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।